इस कार्यक्रम के अंतर्गत Hindi साहित्य को लेकर हम चर्चा कर रहे हैं और Hindi साहित्य में आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वह है मूल्य विघटन, साहित्य और भाषा का संदर्भ। जब इस पर हम विचार करते हैं तो हम साहित्य के बदलते स्वरूप को, उसके क्रमिक विकास को यदि हम देखें तो हमें ज्ञात होता है कि संस्कृत साहित्य में, पाली प्राकृत अपभ्रंश साहित्य में और इसके बाद Hindi में आदिकालीन, भक्तिकालीन, रीतिकालीन और आधुनिक साहित्य में जो परिवर्तन आए वो समय की, युग की अपेक्षा आवश्यकता भी थी। इसी को हम आधुनिकीकरण या विकास के रूप में भी देखते हैं। भारत को कृषि प्रधान राष्ट्र के रूप में हम जानते हैं। 80 प्रतिशत कृषि व्यवसाय पर निर्भरता यह भारत के लिए गौरव का विषय रहा है। किंतु हमने देखा कि धीरे धीरे ग्राम व्यवस्था और कृषि व्यवस्था भी चरमराती हुई दिखाई देने लगी। ग्रामीण उद्योग समाप्त होने लगे। संस्कृति और परंपरा इस पर विश्वास डगमगाने लगा। यह जो पाश्चात्य संस्कृति का आक्रमण हुआ, यह जो अंग्रेजी भाषा ने एक कृत्रिम संस्कृति का निर्माण किया, उस सब का दुष्परिणाम हमें देखने को साहित्य में भी मिला। भारतीय गुरुकुल व्यवस्था और जीवन मूल्यों की शिक्षा, इसका स्थान अब अंग्रेजी स्कूल और कॉलेज संस्कृति ने, व्यावसायी दृष्टिकोण ने ले लिया। पब्लिक स्कूल, कॉन्वेंट स्कूल, इसकी व्यवस्था धीरे धीरे प्रधान होती चली गई। भौतिकतावादी संस्कृति हम पर अत्यधिक प्रभाव छोड़ने लगी। भारतेंदु हरिश्चंद्र, पंडित बालकृष्ण भट्ट, पंडित अंबिका दत्त व्यास, चौधरी बद्री नारायण प्रेमघन, ऐसे अनेक साहित्यकारों ने अपने काव्य काव्य रचनाओं, नाटकों आदि में तत्कालीन भारतीय समाज की ऐसी ही तस्वीर को उकेरा, उद्घाटित किया। उन्होंने मूल्य विघटन का स्वरूप बड़े पैमाने पर चित्रित भी किया। भारतेंदु युग द्वारा चित्रित भारतीय समाज की समस्याओं का निराकरण, जागरण एवं सुधार काल द्विवेदी युग में देखने को मिला। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका के माध्यम से जहां एक और परिवर्तित मूल्यों के स्वरूप को उद्घाटित किया, वहीं भारतीय जनमानस में सुधार की वृत्ति को भी पल्लवित और पोषित किया। मैथिली शरण गुप्त भारत भारती द्वारा जहां एक और मूल्य विघटन के प्रति चिंतित होते हुए जनमानस को आत्म साक्षात्कार या भारतीय संस्कृति से साक्षात्कार के लिए प्रेरित करते हैं और कहते हैं, हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ सब मिलकर विचारें ये समस्याएं सभी। भारत भारती, जिसके आधार पर गुप्त जी को हमने राष्ट्रवादी कवि की उपाधि दी, वो राष्ट्रीय चेतना का बिगुल उन्होंने इस रचना के माध्यम से बजाया। भारतीय संस्कृति का, भारतीय गौरवशाली अतीत का, भारतीय भूगोल का जिस तरह से उन्होंने चित्रण किया, अतीत गौरवशाली अतीत को, वर्तमान को और भावी भविष्य को इस रचना के माध्यम से उन्होंने जिस तरह वर्णित किया, वह इस बात की ओर ध्यान आकृष्ट करता है कि वास्तव में जो हमारे सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य थे वो कैसे छूटते या बदलते जा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर उन्होंने वर्तमान खंड द्वारा भारत की बदलती तस्वीर को भी उकेरा। उनके अनुसार दरिद्रता हमारे देश की सबसे बड़ी समस्या है, जो कि आर्थिक शोषण और आर्थिक निर्भरता के कारण जन्मी है। हमारा कृषि जीवन नष्ट भ्रष्ट हो चुका है। मूल्यहीन भारतीय समाज विकृति से ग्रस्त होता जा रहा है, जो केवल स्वार्थ साध कर व्यावसायिक बुद्धि से ही काम कर रहा है। पूंजीपति वर्ग की संख्या बढ़ती जा रही है, साथ ही उनका दिखावा, छल और अय्याशी, ऐशो आराम यह भी बढ़ रहा है। शिक्षा का व्यावसायीकरण हो रहा है। साहित्य और कलाएं भी युग और अर्थ को अब प्रधानता, यश और अर्थ को अब प्रधानता देने लगी हैं। वास्तव में यशस्वी होना यानी प्रयोजन जो है वो बदलने लगे। धन केंद्र में आ गया, अर्थ केंद्र में आ गया।
मूल्य हाशिए में चले गए। धर्म अपने मूल रूप से भटकता हुआ दिखाई देने लगा। साधु संत, महंत, चारों वर्ण अपने अपने धर्म से च्युत होते हुए दिखाई देने लगे। नारी को भोग की वस्तु मान लिया गया। अंध परंपराओं ने भारतीय परंपरा को अतीत अत्यधिक क्षति पहुंचाई। ऐसे में संपूर्ण भारत की तस्वीर गुप्त जी ने खींची और कहा, भारत, तुम्हारा आज यह कैसा भयंकर वेश है। है सब और सब निशेष केवल नाम ही अवशेष है। जो हमारे मूल्य थे, जो हमारी परंपराएँ थीं, वो तो निशेष होती जा रही हैं। और अब केवल स्मृतियाँ बची हैं, नाम बचा है। ब्रह्मत्व, राजत्व, युत वैश्यत्व भी सब नष्ट है। भूद्रत्व और पशुत्व ही अवशिष्ट है, हा कष्ट है। वास्तव में मैथिलीशरण गुप्त इस बात से बहुत व्यथित हैं, बहुत पीड़ा है उनको कि भारत अपने पारंपरिक मूल्यों को, अपने गौरवशाली अतीत को खोता जा रहा है या विस्मृत करता जा रहा है। बदलते भारत के इस मूल्य संक्रमण के ऐसे दृश्य छायावाद ने या छायावादी कवियों ने, प्रगतिवादी कवियों ने, प्रयोगवादी कवियों ने भी अपनी कविता में, अपनी साहित्यिक रचनाओं में उकेरे हैं। हमारा दृष्टिकोण रोमांटिसिज्म से गुजरता हुआ कार्ल मार्क्स की विचारधारा और अस्तित्ववादी चिंतन की ओर उन्मुख होता चला गया। जयशंकर प्रसाद, पंत, निराला, महादेवी वर्मा जैसे साहित्यकार जहाँ एक ओर प्रकृति और पुरुष के संबंधों की चर्चा करते हैं, वहीं अंग्रेज़ों से मुक्ति का शंखनाद भी फूंकते हैं। इसी दौरान वे नारी के प्रति बदलते दृष्टिकोण और बदलते भारतीय समाज का चित्रण भी करते चलते हैं। प्रसाद जी तो अपने नाटकों द्वारा वर्तमान भारत की समस्याओं के चित्रण के साथ साथ भविष्य निर्माण की भी परिकल्पना करते हैं। किंतु प्रगतिवादी चिंतन में विघटित होते सामाजिक मूल्यों को विशेष रूप से चित्रित किया गया है। समाज के सभी वर्ग आपसी वैमनस्य में निमग्न दिखाई देते हैं। सभी एक दूसरे की भर्त्सना करते हुए प्रतीत होते हैं। आज का समाज उच्च एवं निम्न वर्ग में बट गया है। उच्च वर्ग निम्न वर्ग से पृथक अपना अलग पहचान, अपनी चमक दमक से भरे हुए महल को खड़ा करने में रत दिखाई देता है। वह श्रमिकों और मजदूरों का अधिक से अधिक शोषण करता हुआ प्रतीत होता है, लेकिन साथ ही श्रमिक कहीं संगठित होकर विद्रोह न कर दें, इसके लिए भी वह किसी न किसी रूप में उन्हें सहायता पहुंचाकर उनके आक्रोश को शांत रखने का षड्यंत्र भी करता है। वस्तुतः शोषक एवं शोषित का संघर्ष स्वाभाविक बनकर साहित्य में उद्घाटित होता है। सर्वहारा वर्ग अपने समुचित अधिकारों को प्राप्त करने के लिए संघर्षरत दिखाई देता है, क्योंकि शोषक का शोषण भिन्न भिन्न रूपों में बढ़ता हुआ प्रतीत हो रहा है। शोषक और शोषित की स्थितियां बदतर होती जा रही हैं। नागार्जुन, यशपाल, मुक्तिबोध, धूमिल जैसे कवि अपने साहित्य द्वारा समाज में होते इस आर्थिक शोषण को व्यापक रूप में चित्रित करते हैं। इस तरह चिंतन स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अधिक रूप में उकेरे, उकेरा जाता है, उभर कर आता है। मूल्यों का विघटन समकालीन रूप भी स्वतंत्रता के बाद से ही अधिक रूप में देखने को मिलता है। रांगे राघव द्वारा रचित लोई का ताना एक सशक्त उपन्यास है, जिसमें कबीर की विद्रोही चेतना का आधुनिकीकरण करते हुए स्वातंत्र्योत्तर भारत की आर्थिक समस्या को लेखक ने उद्घाटित किया है। Hindi नाटकों, विशेषकर स्वातंत्र्योत्तर Hindi नाटकों में भी पूंजीवादी नीति एवं सर्वहारा वर्ग के संघर्ष की स्थितियों को विराट रूप में दिखाया गया है। विनोद रस्तोगी कृत आज़ादी के बाद तथा डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल कृत रक्त कमल इसी प्रकार के नाटक हैं। अर्थ ही सारे अनर्थों की जड़ है। इस विचार को पोषित करता हुआ नया भगवान नाटक निम्न वर्गीय समाज की समस्या को उपस्थित करता है। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात मूल्य विघटन का स्वरूप भारत के हर क्षेत्र में देखने को मिलता है। व्यक्ति के अपने स्तर से संस्कृति तक, राजनीति से अर्थ विस्तार और व्यापार तक तथा नैतिकता से समाज, परिवार और धर्म तक हर क्षेत्र में मूल्य विघटन होता हुआ दिखाई देता है। स्वातंत्र्योत्तर साहित्य इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय से लेकर आज के समकालीन साहित्य तक में मनुष्य और उसके जीवन की यथार्थपूर्ण व्याख्या की गई है। आज का व्यक्ति यदि एक और पुराने संस्कारों और मान्यताओं से बंधा हुआ है, बंधा हुआ रहना चाहता है, तो दूसरी तरफ वह आधुनिक विचारों और भावों से भी युक्त होना चाहता है। ऐसे में वह कहीं ना कहीं भटक कर धुरी विहीन एवं अकेला हो रहा है। वह जूझता है, द्वंद्वग्रस्त होता है, उसे उचित और अनुचित का बोध नहीं रहता। क्या करें, क्या न करें, वह इसका निर्णय नहीं ले पाता। वह स्वयं को अकेला, अजनबी, निराश, भीरू, स्वार्थी ऐसा बनाता चला जाता है। उसके मन में, उसके जीवन में एवं अस्तित्व में क्षणवाद, स्वार्थ परकता, भौतिकता और अनुशासनहीनता यह घर करती चली जाती है। वह व्यापक हित की जगह स्वहित को साधने में लग जाता है। उसकी वैयक्तिक आस्थाएँ बदलती हैं। वह समय से आगे की सोचने लगता है और वस्तु तत्व ना मिल पाने पर अपने को ही दुख देने लगता है। उसकी पीड़ा बढ़ती जाती है और इस पीड़ा के कारण उसका स्वयं का अस्तित्व संकट में दिखाई देने लगता है। श्रमहीन होकर वह अधिक से अधिक अर्जित करना चाहता है। इसीलिए समकालीन साहित्य में ऐसे व्यक्ति के भटकाव को व्यापक रूप से चित्रित किया गया है। आज हम देख रहे हैं कि युवा पीढ़ी में एक ये जो सफेद कॉलर की नौकरी प्राप्त करने की होड़ है, वह जो क्लर्क बनने या सरकारी दफ्तरों में नौकरी करने की जो रेस है, वह अपनी योग्यता को, अपनी क्षमता को वह रचनात्मक उपयोग से नहीं जोड़ना चाहता। अज्ञेय, मुक्तिबोध, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, रघुवीर सहाय, नरेश मेहता, केदारनाथ सिंह आदि कवियों, रचनाकारों ने दूधनाथ सिंह, कृष्ण बलदेव वैद, मृदुला गर्ग, कृष्णा सोबती, कमलेश्वर आदि साहित्यकारों तक सबने साहित्य में ऐसे ही मानव की वैयक्तिक पीड़ा को उकेरने की कोशिश की है, जो मूल्यहीन बनकर महत्वाकांक्षा के जाल में उलझकर आत्म पीड़ा परक जीवन जीने के लिए विवश हो गया है। महानगरीय बोध समकालीन समाज का सबसे भयावह रूप प्रदर्शित और चित्रित करता है। ये जो महानगरीय जीवन शैली है, इससे वह त्रस्त हो गया है। आज के नगरीय जीवन में दबाव, संघर्ष की स्थिति वह सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान दिखाई देती है। निरंतर बढ़ती आर्थिक विषमता ने आय सीमित कर व्यय के साधनों में निरंतर वृद्धि कर दी है। औद्योगिकरण ने आज के मनुष्य को आधुनिक बना दिया, किंतु साथ ही बना दिया उसे महत्वाकांक्षी और अशांत प्राणी। यांत्रिक युग में वह स्वयं यंत्र सा हो गया। मशीनवत जीवन शैली या यंत्रवत जीवन शैली का वह शिकार हो गया है। इसी वृत्ति से वह पाश्विक और हिंसक भी बनता जा रहा है। साहित्यकार मानवता का संबंध मानवता से नहीं, बल्कि किसी वाद, संस्था, दल, संघ या मंच से जोड़ने लगे हैं। यहाँ का व्यक्ति मुखौटों में दिखाई देने लगा है तथा संकीर्ण, सीमित दायरे में जीवन जीने लगा है। पश्चिमी सभ्यता के अनुकरण पर अब स्थान स्थान पर हम देखें रेस्टोरेंट, होटल या तमाम तरह के बहुराष्ट्रीय कंपनियों की जीवन शैली यह उजागर हो रही है। इनमें तमाम तरह के नशे के शिकार व्यक्ति मनुष्य हो रहे हैं। अर्धनग्नता धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। जिस्म का प्रदर्शन यह एक विद्रूपता बनकर उभरता जा रहा है। महानगरीय जीवन बड़ी बड़ी इमारतों से लेकर निर्धन बेसहारा लोगों की झुग्गी झोंपड़ी तक धीरे धीरे फैलता जा रहा है। एक रोग की तरह विस्तार पा रहा है। भोग विलास में व्यस्त आज का मानव इस तथ्य की ओर बिल्कुल ध्यान नहीं दे पा रहा। एक दूसरे से कटकर कृत्रिम जीवन शैली, अनेक मुखौटे लगाना और स्वार्थ सिद्ध साधनों में निमग्न रहना, यही महानगरीय जीवन का एक एक की पहचान बन गई है। समकालीन साहित्य की सामाजिकता का सबसे प्रमुख अंग पारिवारिक जीवन का चित्रण है। आज का साहित्यकार परिवार के बदलते स्वरूप को भी अपने चिंतन का विषय बनाता है। आज के औद्योगिक वैज्ञानिक युग में परिवार का स्वरूप पूरी तरह बदल रहा है। संयुक्त परिवार प्रथा प्राय अंतिम साँसें ले रही है और एकल परिवार चरम रूप में दिखाई देने लगा है। इसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण आर्थिक व्यवस्था है। रोज़गार प्राप्ति हेतु एक शहर से दूसरे शहर में अंतरण यह भी हो रहा है। संयुक्त परिवार एकल परिवारों में बदलने लगे हैं। अब व्यक्ति उपयोगितावादी या उपभोक्तावादी बनता जा रहा है। वह संबंधों को भी उपयोगिता और उपभोग के तराजू में तोलने लगा है। लाभदायक सदस्य ही उसकी, उसके पारिवारिक सदस्य के रूप में स्वीकार्य होता है। अन्यथा वह धीरे धीरे उससे संबंध विच्छेद करता हुआ प्रतीत होता है। पति पत्नी के संबंधों में भी क्षणिकता विद्यमान हो गई है। संतान सुख भी लाभ के दायरे में चला गया है। अब तो एक या दूसरे की अनपेक्षित उपस्थिति भी संबंधों में कड़वाहट पैदा करने लगी है। संबंधों के अंतर्गत सबसे बड़ी क्रांति आज विवाह और दाम्पत्य संबंधों के माध्यम से हम देख सकते हैं। आज विवाह का आधार प्रेम, भावात्मक संवेदना या विश्वास नहीं बचा, अपितु अब एक साथ रहने का समझौता मात्र बनकर रह गया है। यानी विवाह एक सामाजिक समझौता या एक सामाजिक अनुबंध बन गया है। इसलिए वैवाहिक दाम्पत्य जीवन में कुंठा घर कर गई है, भय प्रवेश कर गया है, जड़ता, ग्लानि, तनाव, अलगाव, नीरसता आदि अधिक से अधिक घर कर रहे हैं। आधुनिक कविता, उपन्यास और कहानियों में इस प्रकार की पारिवारिक टूटन की स्थिति, विघटन की स्थिति सहज रूप से दिखाई देती है। आज की कविता में यौन चेतना की प्रतिक्रिया पर्याप्त सशक्त रूप में व्यक्त होती है। कहीं कहीं तो काम भावना को साहित्य का सबसे बड़ा वर्ण विषय बना दिया गया है। आज की भूखी पीढ़ी में नंगापन इसी प्रकार से अभिव्यक्त हो रहा है और उसे ढकने के सभी साधन अब कम पड़ते जा रहे हैं। आज का व्यक्ति भूख से पीड़ित है। वह पेट की भूख, अस्तित्व की भूख, महत्वाकांक्षा की भूख, पद और लिप्सा, पद की लिप्सा आदि की भूख, इन सब के साथ साथ यौन संबंधों की भूख में भी वह ग्रस्त हो रहा है। उसकी यौन वृत्ति अन्य भूख पर तुलना में हावी होती जा रही है। परिणाम स्वरूप प्रेम का नैतिक विश्वास परक रूप विकृत हो गया और आज के युवक युवतियों पर यौन प्रवृत्ति का प्राधान्य स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगा है। इस भाव की वृष्टि, इस भाव की वृष्टि के अतिरिक्त उन्हें अन्य कुछ सूझता नहीं। आज के स्त्री पुरुष में लिप्सा, स्पर्धा और सेक्स का भाव प्रबल हो रहा है। विवाहेतर संबंध निरंतर बढ़ रहे हैं। तलाक सामान्य सी वृत्ति बन गया है। काम वासनाएं नग्न रूप में उद्घाटित हो रही हैं। कुत्सित भावनाएं, अविश्वास और कुंठाएं प्रबल होने लगी हैं। यही नहीं, आज का रोमांस और यथार्थ एक ही कोण के दो तत्व या पहलू बन गए हैं। मूल्य विघटन मूल्यों में नारी भी अछूती नहीं रही। आज की नारी आधुनिक है, कार्यशील है, लेकिन विचारों को पूर्ण रूप से जीवन में परिवर्तित नहीं कर पा रही है। शिक्षित होने के बाद भी आज की नारी ग्रस्त के बोझ से पिस रही है। नारी आजकल या तो परंपराबद्ध बद्ध हो गई है, पतिनिष्ठ तनकर पिसती रह जाती है या अंधा अनुकरण का शिकार बनकर अत्याधुनिक बनने के फेर में फैशन के फॉर्म में फंसकर रह जाती है। वह कार्यशील है, वह मध्यवर्गीय चेतना का शिकार भी है। वह शिक्षित है, लेकिन साथ ही पाश्चात्य संस्कृति के प्रति वह समर्पित भी है, इच्छुक भी है। वह अपने अस्तित्व के प्रति संघर्षरत है, लेकिन साथ ही व्यक्तित्व से चंचल, लापरवाह और संवेदनशील भी है। आज के साहित्य में ऐसी कार्यशील नारी को चित्रित किया जा रहा है, जो आर्थिक कारणों से मानसिक संतुष्टि हेतु पुरुष की बराबरी के लिए संघर्ष करती हुई दिखाई देती है। वह कार्यशील बन दोहरे दायित्व को सहर्ष निभाती भी है। वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसी उच्च वर्गीय नारियों को भी साहित्य में दिखाया गया जो आर्थिक रूप से संपन्न होने के कारण भोग विलास युक्त जीवन शैली से जुड़ जाती हैं। वह सामाजिक, पारंपरिक, सांस्कृतिक मूल्यों की अवहेलना निडरता से करती हैं। यही नहीं, वह स्वार्थ सिद्धि के लिए किसी भी सही या गलत रास्ते को निसंकोच अपनाती हुई दिखाई देती हैं। साथ ही दिखावे और ढोंग ढकोसलों से युक्त हो किट्टी पार्टी को ही अपने जीवन का उच्च स्तर बना लेती हैं। आज के साहित्य में सर्वाधिक संघर्षरत रूप मध्यवर्गीय नारी का दिखाई देता है, जो स्वप्न देखती है लेकिन समाज की रूढ़ियों से ग्रसित होकर उन्हें पूरा नहीं कर पाती। ऐसे में भटकाव की स्थिति में वह पहुंचती है और विद्रोही बनकर समाज को भी भटकाने वाली बन जाती है। आज की नारी में मूल्य संबंधी विविध बिखराव की स्थितियां भी स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं, जिसकी अभिव्यक्ति मन्नू भंडारी, मृदुला गर्ग, कृष्णा सोबती, शिवानी जैसी महिला साहित्यकारों के साथ साथ कमलेश्वर, गिरिजा कुमार माथुर, रघुवीर सहाय, जगदीश चतुर्वेदी आदि के साहित्य में यत्र तत्र देखी जा सकती है। मूल्य विघटन का स्वरूप राजनीतिक और सांस्कृतिक तत्वों में ही देखने को मिलता है। आज जनतंत्र है, किंतु फिर भी जनता और नेता के बीच का अंतर निरंतर बढ़ रहा है। धन और शक्ति का बोलबाला चुनाव के क्षेत्र में बढ़ता जा रहा है। दल बदल अब सामान्य सी बात हो गई है। अवसरवादिता और व्यापारिक वृत्ति इसके कारण जनता को सभी हथियारों की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं। राष्ट्रीयता का भाव समाप्त होने लगा है, जबकि बाजारीकरण के दौर में वोट बेचने खरीदने की एक वृत्ति लगातार उद्घाटित हो रही है। जनता की आड़ में जुलूस, प्रदर्शन, नारेबाजी, भूख हड़ताल द्वारा राजनीति के तवे की आंच पर स्वार्थ की रोटियां सेकने का सिलसिला उद्घाटित हो रहा है।
गांव, वाद, मार्क्सवाद और यहाँ तक कि विचारों की अनेक श्रृंखलाओं से जुड़ते जा रहे हैं, जिनके नाम पर पद, सत्ता अर्जित की जाती है, उन्हीं का शोषण किया जाता है। इस तरह आज की राजनीति केवल स्वार्थ भाव के कारण भ्रष्ट और खोखली होती दिखाई दे रही है। राजनीति करने वाले सफेद पोश भेड़ियों की पोल रघुवीर सहाय, भवानी प्रसाद मिश्र, शंभुनाथ सिंह, शमशेर बहादुर सिंह, कैलाश वाजपेयी जैसे अनेक रचनाकार, साहित्यकार अपनी रचनाओं के माध्यम से खोलते हैं। संस्कृति का मूल रूप धर्म से व्यक्त होता है। आजकल धर्म को भी व्यवसाय बना लिया गया है। अब त्याग, तप और भक्ति जैसे मूल्य धर्म में तिरोहित हो गए हैं। आज का समाज वास्तविक रूप में धन को पोषित कर रहा है तथा संलग्न होकर ईश्वर के अस्तित्व को भी नकारने लगा है। यहाँ तक कि आत्म तत्व भी अब विश्वास से दूर जा रहा है। बौद्धिक समाज के आज के युग में ईश्वर को तर्क की कसौटी पर कसने का एक सिलसिला चल निकला है। परिणामतः ईश्वर के मूल रूप को भूलकर हम अब स्वार्थ को ही अपना मूल धर्म मानकर आगे बढ़ रहे हैं। समाज में प्रचलित समस्त धर्मों के अन्वय अनेक अनुयायी आपस में घृणा और द्वेष का भाव स्वार्थ लिप्सा की पूर्ति के साथ जोड़ रहे हैं। कुंवर नारायण, धर्मवीर आदि साहित्यकार धर्म अध्यात्म के बदलते स्वरूप का बड़ा सजीव चित्रण कर रहे हैं और किसी प्रकार अब इंसान का मूल धर्म स्वार्थ, लालच और युद्ध हो गया। वह नहीं इंसान की संशयता, स्वार्थ, लालच, युद्ध जिसके देवता। इस तरह कह सकते हैं कि साहित्य और भाषा के साहित्यकारों और युग दृष्टाओं ने मूल्य विघटन की समस्याओं और चुनौतियों को सविस्तार, सौदाहरण वर्णित किया, चित्रित किया। वास्तव में साहित्य समाज को प्रतिबिंबित करता है। इस बात से इस इस कथन की सिद्धि भी होती है। मित्रों, इस विषय को यहाँ विराम देते हैं। पुनः नए विषय के साथ आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।